Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हम आप सभी के लिए डेली MOCK TEST लेकर आते हैं और MOCK TEST खाली ये नहीं है कि हम खाली एक ही डोमेन का लेते के आते हैं। आपको सबको पता है कि हम ऑल डोमेन की प्रेपरेशन आप सभी के लिए कराते हैं SOSE के लिए, ताकि मैं चाहती हूँ कि हर बच्चे का सिलेक्शन हो। तो हर दिन जो है डिफरेंट डिफरेंट डोमेन्स के लिए और रीजनिंग की, कभी साइंस की, कभी मैथ्स की, कभी हाई एंड की, ये सब वीडियोस आती ही रहती हैं। तो आप सभी जो है अपनी प्रेजेंट शो करने के लिए जल्दी से लाइक कर दें भाई। लाइक बहुत कम आते हैं तो बहुत बुरी बात है कि आप सभी stem की इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ होने के बाद भी लाइक इतनी कम करते हो। इसका मतलब तो ये है कि stem वाले बच्चे अच्छे से प्रिपेयर नहीं कर रहे हैं, है ना। तो अपने आप को शो करने के लिए कि हाँ भाई हम प्रिपेयर कर रहे हैं, हम भी हैं इस जंग में, आपको करना है कि ह्यूमैनिटीज़ के कितने ज़्यादा बच्चे और, अ, stem के कितने ज़्यादा बच्चे, मैं वो देखना चाहती हूँ जो कि एक्टिव होकर पढ़ाई करते हैं। तो ह्यूमैनिटीज़ वर्सेस stem करते हैं। अब आप सभी को जो है क्या करना है, आप सभी को लाइक अपनी शो करनी है ह्यूमैनिटीज़ की वीडियो पर और stem की वीडियो पर। जिस पर ज़्यादा होगी that means उसके बच्चे अच्छे से पढ़ाई करते हैं। वैसे तो देखो लोग दो दो डोमेन भी लिया हुआ है, बट ये एक गेम भी हो जाता है, इस वजह से मैंने सोचा चलो इसे कर लेते हैं। अच्छा, तो आज के अपने इस MOCK TEST में हम स्टार्ट करेंगे आपकी साइंस। साइंस का I think आपका MOCK TEST, वैसे तो मैंने बहुत सारी, अ, सीरी, अ, जो क्लासेस थी वो डाली थी, बट साइंस का आज जो है मैं फर्स्ट टाइम ले रही हूँ MOCK TEST type कि मैं आपको क्वेश्चंस दूंगी और आप मुझे जो है आंसर करेंगे कमेंट बॉक्स में। और आपको पता है कि डेली वीडियोज़ आती हैं, तो इसके लिए आप सभी सब्सक्राइब भी कर सकते हैं चैनल को। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, सो क्वेश्चन की नंबरिंग आगे पीछे हो सकती है, उसको इग्नोर करना। आगे क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन दिया है, which one of the following is a major pollutant which cause air pollution. यानी कि यहाँ पर हमें कुछ नाम दिए हुए हैं और हमसे क्वेश्चन में किया गया है कि कौन सा मेजर पॉल्यूटेंट है, मीन्स कौन सी, अ, जो यहाँ पर गैस बोल सकती हूँ मैं, या फिर कौन सा जो एलिमेंट है वो ज़्यादा, अ, पॉल्यूशन जो है उसको क्रिएट करता है। So first is sulphur dioxide, second है नाइट्रोजन ऑक्साइड, थर्ड है कार्बन मोनोऑक्साइड। देखो सबसे ज़्यादा जो है वो करता है कार्बन मोनोऑक्साइड, राइट। लेकिन आप सभी अगर ध्यान से देखें तो सल्फर डाइऑक्साइड और न्यू-, अ, नाइट्रोजन ऑक्साइड ये दोनों भी उतने ही उसमें करते हैं, इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा all the above. So option number D is correct and आप सभी अपने आंसर्स जो है कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, ठीक है। और ये आपका चैप्टर जो है पॉल्यूशन एंड वाटर वाले से है। मुझे नाम याद नहीं रहता क्योंकि मैं टेंथ को भी पढ़ाती हूँ साइंस, तो उनके चैप्टर्स का नाम याद रह जाता है, जैसे कि उनमें our environment होता है करके, तो वो सारी चीज़ें याद रहती है। बाय the way ये जो चैप्टर अभी मैंने आपको क्वेश्चन दिया था, इसमें से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, प्लस, ठीक है। सेकंड थिंग, आपके जो आंसर्स हैं वो आप ईजिली, मतलब अगर आपने चैप्टर अच्छे से समझा, आपने एनसीईआरटी को अच्छे से रीड आउट किया, तो आप बहुत आराम आराम से और सोच समझ के इसके आंसर बहुत जल्दी टिक कर सकते हो। और साइंस में अगर मैं बात करूँ तो मुझे ईजी चैप्टर ये लगता था सबसे ज़्यादा, तो इसको मतलब अच्छा चैप्टर है ये, इसको आपको छोड़ना नहीं चाहिए कि कोई भी क्वेश्चन है तो आप ऐसे छोड़ दो, ऐसा नहीं करना है।
ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, substances that decay naturally are called, यानी कि जो अपने आप क्या होते हैं, अपने आप नेचुरली जो है, अ, ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है, उनको हम क्या बोलते हैं, उन, अ, जो जितने भी, अ, होते हैं हमारे सब्सटेंस, वो सब के सब तो एकदम से अपने आप ख़त्म नहीं होते हैं। जैसे कि अगर मैं प्लास्टिक की बात करूँ तो वो डिकम्पोज नहीं होता है। वहीं अगर मैं किसी, अ, पटैटो, अ, की बात करूँ या, अ, वेजिटेबल पिल्स की बात करूँ, ठीक है, अ, सब्जियों के छिलकों की अगर मैं बात करूँ, तो वो आसानी से डिकम्पोज हो जाते हैं और वो कन्वर्ट हो जाते हैं किसमें, उसमें हमारी जो खाद होती है जो हमारे पौधों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है उनमें। तो आपका यहाँ से ऑप्शंस आप सभी देख सकते हैं एंड आपका करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ भाई। कमेंट्स जो हैं वो आनी चाहिए, मैं आप सभी के कमेंट्स का वेट करती हूँ बट कोई करता ही नहीं है, मतलब करते तो हैं जो बच्चे हैं, लेकिन मैं आज देखना चाहती हूँ कि असल में सारे बच्चे कितना एक्टिव होकर पढ़ाई कर रहे हैं, तो वो अपनी एक्टिवनेस मुझे शो करो। और अगर लेज़ी हो ना तो लेज़ी वाली कमेंट शो कर दिया करो कि हाँ हाँ I am lazy, इस तरीके से आप कर सकते हो अगर आप लेज़ी हो तो, it's your wish. Okay, so आपका करेक्ट आंसर जो है बायोडिग्रेडेबल होगा। जो ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि अपने आप गल सड़ जाते हैं या ख़त्म हो जाते हैं एक टाइम पीरियड के बाद, तो उनको हम बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं, ठीक है। डिग्रेडेबल उसके सामने आगे जोड़ते हैं बायोडिग्रेडेबल। एंड अगर यहाँ पर आपको ऑप्शंस में नॉन बायोडिग्रेडेबल दिया होता एंड क्वेश्चन किया होता कि ऐसे कौन सा सब्सटेंस है जो अपने आप ख़त्म नहीं होते हैं, नेचुरली ख़त्म नहीं होते हैं, तो वो आपके होते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल, जो कि आसानी से, अ, क्या होते हैं, डिकम्पोज नहीं होते हैं, ठीक है। जैसे कि प्लास्टिक हो गया एंड हम जितने भी ग्लास, ग्लास जो है it's called also non biodegradable, क्योंकि जो कांच होता है वो भी आसानी से, अ, मिट्टी में जो है डिकम्पोज नहीं होता है, ठीक है। Now next question is which one of the following is the correct pair. Question हमारे को दिया हुआ है कि कौन सा इनमें से करेक्ट पेयर है हमारे को वो बताना है। तो ऑप्शंस आप सभी के सामने है। फर्स्ट ऑप्शन, और ये चैप्टर कौन सा है आपका, chemical, uh, effect of electric current, ये चैप्टर का नाम है। और नंबरिंग में भी 14 हो, क्योंकि मैं तो ओल्ड एनसीईआरटी को फॉलो करती हूँ तो मुझे तो उसी सीरीज़ का पता है, मतलब तो वो आपको पता होगा नंबरिंग क्या है। फर्स्ट है कैथोड एंड इसको दिया हुआ है पॉजिटिव इलेक्ट्रोड एंड जो एनोड है उसको दिया हुआ है नेगेटिव इलेक्ट्रोड। सो उसके बाद दिया हुआ है कैटायन जिसको नेगेटिव आयन दिया हुआ है एंड एनायन जिसको पॉजिटिव आयन दिया हुआ है। तो इनमें से कौन सा करेक्ट पेयर है ये आप सभी मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ। ये आपका एच डब्ल्यू है। मैं आप सभी के ऊपर छोड़ती हूँ कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्योंकि देखो ये चैप्टर फिजिक्स का है एंड ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है और मैं ये देखना चाहती हूँ कि बच्चों को कितना लेवल तक का आता है। तो आप सभी कमेंट करके बताओ। एंड एक ऑप्शन दिया हुआ है नन ऑफ दीज, ठीक है, कि इनमें से कोई भी करेक्ट पेयर नहीं है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। ये आपका आज का क्या है, होमवर्क है।
ठीक है, और चलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Next question is frogs lays hundreds of eggs at a time in water because. Question हमारे को क्या दिया हुआ है पहले वो समझते हैं। क्वेश्चन बोला हुआ है आपका कि जो फ्रॉग होते हैं यानी कि जो मेंढक होते हैं वो क्या करते हैं, वो एक टाइम पर हंड्रेड्स यानी कि तकरीबन सौ अंडे देते हैं एक टाइम पर, ठीक है, hundreds of hundreds of egg at a time जो कि पानी में देते हैं। अब ऐसा वो क्यों करते हैं, इसके पीछे का रीज़न क्या है? क्या वो पॉपुलेशन को इंक्रीज़ करने के लिए करते हैं, या फिर एक ऑप्शन दिया हुआ है आपका कि it increase the chances of survival, second दिया हुआ है आपका egg are brown in colour. So obviously B option तो नहीं होगा क्योंकि इसका तो कोई लॉजिक ही नहीं बनता है यहाँ से। सी ऑप्शन दिया हुआ है frogs can reproduce only once in their life, कि जो फ्रॉग्स होते हैं वो एक ही बार जो है अपनी लाइफ में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, but it's not correct because ऐसा नहीं है किसी के साथ भी, सो ये भी कट हो जाता है। ओके, डी ऑप्शन है ऑल द अबव, तो ये तो होगा ही नहीं जब दो ऑप्शन पहले ही कट हो चुके हैं, एंड ई भी नहीं होगा। आप हाँ ई बे हो भी सकता है मे बी, बट यहाँ पे आपका correct answer option number A होता है, it increases the chance of survival. यानी कि ज़रूरी थोड़ी ना है कि उन्होंने सौ के सौ मतलब हंड्रेड्स अगर एग एक टाइम पर दिए हैं वाटर में, तो ये ज़रूरी थोड़ी ना है कि वो सारे के सारे जो हैं मैच्योर होंगे और वो सारे के सारे जो हैं न्यू इंडिविजुअल और एक फ्रॉग जो है अगेन बन जाएंगे, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है। उनमें से हो सकता है कि फिफ्टी परसेंट जो हैं वो मर जाएं, ठीक है, फिफ्टी परसेंट ऐसा हो सकता है कि वो पानी के बहाव के साथ कहीं बहकर ट्वेंटी परसेंट सॉरी ट्वेंटी परसेंट ऐसा भी हो सकता है कि वो पानी के बहाव के साथ कहीं बहकर चले जाएं, ठीक है, या कोई जो बड़ा मतलब सी एनिमल है कोई बड़ा, जैसे कि शार्क वगैरह हो गई, क्या पता वो उनको खा ले, कुछ भी पॉसिबल है ना। तो इसीलिए वो ये देखने के लिए कि उनका जो सर्वाइवल के चांसेस है, एटलीस्ट कुछ कुछ एग्स जो हैं वो तो सर्वाइव करेंगे कहीं ना कहीं से। अगर हंड्रेड है सो ऑब्वियसली वो सारे के सारे तो नहीं ख़त्म होंगे, कहीं ना कहीं से एटलीस्ट मान लो टेन जो है वो तो सर्वाइव करें एटलीस्ट। तो ये जो है उसकी इंक्रीज़ को बढ़ाता है उनकी सर्वाइवल की, उनके मतलब उनके चांसेस को बढ़ाता है कि वो कितना सर्वाइव कर सकते हैं। तो ये एक रीज़न होता है बेसिकली इसके पीछे का। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज़, और जो भी आता जा रहा है जल्दी से लाइक करो भाई, अब मेरे गले में भी दर्द हो रहा है आज बहुत ज़्यादा, और आपको पता है कि आज फेस्टिवल भी है। अच्छा पहले तो मुझे ये बताओ कि आप सभी ने मुझे विश तो किया नहीं है अभी तक, मैं देख रही थी कि विश करते भी है नहीं बच्चे, कल तो मैंने किया था आपको बट आप लोगों ने नहीं किया, तो इसका मतलब सारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो टीचर की होती है, स्टूडेंट्स की कुछ भी नहीं होती। और आप सभी की आज छुट्टी है, मैं फिर भी पढ़ा रही हूँ, संडे भी है, बट हमें अभी छुट्टी नहीं मनानी है क्योंकि अब आए अभी हमारा जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी ज़्यादा पास में है, है ना। अभी हम एक दो हफ्ता अच्छे से पढ़ेंगे, देन अपना एग्ज़ाम देंगे और उसके बाद फिर हम आराम से अपने फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करेंगे। तो जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि आज तो फेस्टिवल है, आज मैं क्यों पढ़ाई करूँ, तो वो गलत है यहाँ पर। अगर वो अभी भी नहीं पढ़ रहे हो ना आप, दैट मीन्स फिर मैं आपके लिए कुछ नहीं बोल सकती।
Okay, so next question is which one of the following is not viviparous. अब विविपेरस क्या होते हैं, इनका कॉन्सेप्ट मैं आपको बहुत पहले अच्छे से क्लियर कर चुकी हूँ। मेरे ख्याल से आपकी एक क्लास भी आई थी जिसमें मैंने आपको, um, एक वो बताया था, लॉजिक बताया था कि मतलब इस तरीके से आप, अ, लगा के फंडा जो है इसको याद कर लो कि आपको ये चीज़ें याद हो जाए। तो आज नहीं बताऊंगी मैं उसको, मैंने पढ़ाया था और अभी पढ़ाया था, अ, होगा एक महीना हो गया होगा उस क्लास को, तो क्या आपको याद है नहीं? तो इनमें से कौन सा विविपेरस नहीं है आपको वो बताना है। Options, first is cow, second is hen, third is human, fourth is dog and last का आपका नन ऑफ दीज। तो करेक्ट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ मुझे जल्दी से, मैं वेट कर रही हूँ आपके कमेंट्स का। देखो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन जो है बी होगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि हैन। जो हैन है वो एक विविपेरस एनिमल के अंदर काउंट होता है बिकॉज हैन जो है वो, अ, एग देता है, ठीक है। एंड बाकी काउ, ह्यूमन, डॉग, कैट और एलिफेंट एंड बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जो कि सीधा बर्थ देते हैं, मतलब बेबी को सीधा बर्थ देते हैं, ऑफ स्प्रिंग देते हैं। लेकिन हैन जो है वो एग देता है, मीन्स वो अंडे देता है, ठीक है। तो जो विविपेरस होते हैं वो क्या कर देते हैं, वो अंडे देते हैं। ये चीज़ आपको याद रखनी है। वन, वन सेकेंड, मैंने कॉन्सेप्ट थोड़ा सा रॉन्ग पढ़ा दिया। यहाँ पे क्वेश्चन में बोला गया था कि नॉट विविपेरस, मेरे से भी गलती हो गई और उसी के अकॉर्डिंग मैंने गलत पढ़ा दिया, देखो सॉरी उसके लिए। और जो बच्चे कमेंट करेंगे ना, अरे ये, ये तो गलत है, मैंने देखा है, वो पूरी वीडियो नहीं देखते हैं, पहले ही कमेंट करते हैं, तो थोड़ा सा देख लिया करो। और हाँ, अगर पूरी वीडियो में मैंने नहीं बताया कि ये गलत है, दैट मीन्स आप मुझे इन्फॉर्म करो, लेकिन अगर मैंने आपको बता दिया तो भी कमेंट करना ज़रूरी होता है उस चीज़ को, उसको इग्नोर कर दिया करो और अपने आंसर्स को कमेंट किया करो। क्वेश्चन दिया था कि which one of the following is not viviparous. मेरे को भी ऐसा लगा कि विविपेरस तो ह्यूमंस होते हैं, तो इनमें से हमें देखकर बताना कि कौन से विविपेरस नहीं है। तो देखो काउ हो गया, ह्यूमन हो गया, डॉग हो गया, कैट हो गया, ये सब विविपेरस है। लेकिन करेक्ट जो आपका आंसर है हैन। हैन जो है ये विविपेरस नहीं होते हैं। जो विविपेरस होते हैं वो बर्थ देते हैं बेबी को, और जो विविपेरस नहीं होते हैं वो एग देते हैं। अब जो एग देते हैं उनको भी हमने एक नाम दिया हुआ होता है, उसका नाम होता है ओविपेरस। तो मैंने इस तरीके से बताया था कि जो एग है उसको भी हम सर्कल के उसमें ही देखते हैं, वैसे तो आउल शेप में होता है वो, बट इस तरीके से हम उसको लिखते हैं। तो ओ को भी हम इसी तरीके से लिखते हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको एक फॉर्मूला दिया था और मुझे एग्जैक्ट टाइम पर याद आ गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the property by which metals can be beaten into sheet is known as, यानी कि वो कौन सी प्रॉपर्टी है जिसमें हम मेटल्स को क्या कर सकते हैं, मार पीट कर उनको क्या कर सकते हैं, उनको एक थिन शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उस प्रॉपर्टी का नाम क्या होता है आपको ये बताना है। देखो उसका नाम होता है mobility. Option number D is correct, mobility. जैसे कि हम जो गोल्ड मेटल है उसको हम क्या करते हैं, उसको मार पीट कर और उसको हम थिन शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये मेटल की एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो ये मेबेलिटी जो है इसके अंदर आ जाता है। उसके बाद नेक्स्ट, और बाकी ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं डक्टिलिटी, सोनोरिटी एंड लस्ट्रस। तो लस्ट्रस तो वो होता है जिसमें शाइनिंग जो है मेटल वो देता है। सोनोरिटी आई थिंक, uh, साउंड का होता है कि जब हम उसको, uh, मारते हैं उस पर तो साउंड आती है। एंड डक्टिलिटी क्या होती है, डक्टिलिटी भी बताती हूँ, इसी से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन है। डक्टिलिटी वो प्रॉपर्टी होती है, देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है the property of metal by which it can be drawn into wires, यानी कि कौन सी प्रॉपर्टी है जिसमें हम मेटल को किस में ड्रॉ कर देते हैं, एक वायर में ड्रॉ कर देते हैं। अब ड्राइंग खाली ऐसे नहीं करनी है, उनको मार पीट के और उनको एक शेप देना है, तो शेप वो वायर की दे देते हैं, तो वो आपकी प्रॉपर्टी कहलाती है मेटल्स में ductility. So option number C is correct. Next question, next question है conservation of plants and animals वाले चैप्टर से, और ऊपर के जितने दो क्वेश्चंस थे वो आपके थे मेटल्स एंड नॉन मेटल्स वाले चैप्टर से। तो चैप्टर्स के नाम तो अभी तक सबको पता होंगे। Next question is fauna of a region refers to. जो फोना होता है उसको हम किस, अ, चीज़ के लिए, मतलब उस नेम को हम किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं। देखो हमारा जो conservation of plants and animals chapter है, तो कंजर्वेशन नाम से ही मेरे को पता है कि इस चैप्टर में हमें ये पढ़ना है कि हम किस तरीके से प्लांट्स एंड एनिमल्स को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। कंजर्व का मतलब होता है किसी चीज़ की रक्षा करना, उनको प्रोटेक्ट करना। अब प्रोटेक्ट किस चीज़ से करना, जैसे कि वो ख़त्म होते जा रहे हैं, लुप्त होते जा रहे हैं, तो उससे हमें उनको बचाना है। मतलब कि हम चाहते हैं कि जो प्लांट्स हमारे पास आज है वो आने वाली जनरेशन के पास भी हो। जैसे कि डायनासोर पहले वाले बहुत पहले टाइम में थे बट आज नहीं है, है ना। तो इसी तरीके से, अ, जब इतना सब कंजर्व करने की बात चली तो उसमें जो flora and fauna, uh, two things का आपको जो है वो दिया था, टू वर्ड्स का कॉन्सेप्ट दिया था, फ्लोरा एंड फोना। फ्लोरा जो है वो प्लांट्स के लिए यूज़ किया जाता था, ध्यान से सुनना, एंड फोना जो है वो एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाता था, किसी भी पर्टिकुलर रीजन के एनिमल्स में जो कि मतलब किसी भी पर्टिकुलर रीजन पर मिले हैं उन एनिमल्स के लिए, या फिर अगर मैं सिंपली कहूँ तो फोना जो है उन एनिम मतलब जितने भी हमारे प्लांट्स हैं एनिमल्स हैं उन सब में से फोना जो है एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाता था ये वाला वर्ड। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नाउ अगर आपसे क्वेश्चन में आता है कि फ्लोरा जो है, फ्लोरा जो है वो किसके लिए यूज़ किया जाता था, तो आपको पता होना चाहिए कि वो प्लांट्स के लिए यूज़ किया जाता था, ठीक है। एंड एंडेमिक स्पीशीज़ भी एक इसमें मेन, अ, क्वेश्चन रहता है कि एंडेमिक स्पीशीज़ क्या होती है। तो एंडेमिक स्पीशीज़ वे स्पीशीज़ होती हैं जो कि किसी पर्टिकुलर एरिया पर मिलती हैं। अब आप सभी कहेंगे कि स्पीशीज़ क्या होती है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पता नहीं है। तो स्पीशीज़ जो है किसी भी, अ, लिविंग थिंग के सिमिलर ग्रुप को हम स्पीशीज़ का नाम देते हैं। जैसे कि इंसान नाम जो है आप किसी डॉग को ह्यूमन तो नहीं बोलोगे, ह्यूमन बीइंग, राइट। आप किसी कैट को तो नहीं बोलोगे। हमने उनको एक नाम दिया ना कि एक कैट है, तो इनके जितने भी रिश्तेदार होंगे, बिल्ली के जितने भी रिश्तेदार होंगे, ठीक है, उनके बच्चे जितने भी होंगे, उन सबको हम कैट बोलेंगे, किटन बोलेंगे, ठीक है। इस तरीके से डॉग को डॉग बोलेंगे, पपी बोलेंगे, और फीमेल में जो है हम उनके वो कर देते हैं, नेम चेंज हो जाता है, जेंडर चेंज हो जाता है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अब ह्यूमंस में ये स्पीशीज़ जो है ह्यूमंस के लिए यूज़ किया गया कि हम जो है हम देख भी दो आंखों से सकते हैं, सुन भी दो कानों से सकते हैं, खा एक जीभ से सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारे अंदर सेम है एनिमल की तरह, बट हमारे पास आया एक ब्रेन जो कि ह्यूमंस को बहुत डिफरेंट बनाता है एनिमल्स से। और हमारा ब्रेन इतना ज़्यादा ख़तरनाक है कि वो मतलब कुछ भी कर सकता है। ब्रेन इतना ज़्यादा खतरनाक है, हमारा जो दिमाग है, अगर बोल कहावत आती है ना कि आ, खाली दिमाग शैतान का घर, इस तरीके से, मतलब कि ये है कि आप अपने दिमाग को खाली मत छोड़ो, मतलब कि कुछ ना कुछ करते रहो काम, वरना खाली छोड़ोगे तो उसे कुछ ना कुछ ऊट पटांग चीज़ें सूझती रहेंगी। जैसे कि ये क्राइम्स वगैरह होते हैं, तो कभी सुना है कि किसी एनिमल ने क्राइम किया हो? नहीं सुनने में आया, क्योंकि वो अपने खाने के लिए करता है। लेकिन जो मर्डर केस वगैरह आते हैं, ये सब जो है ह्यूमंस, केवल और केवल ह्यूमंस में आते हैं, ह्यूमन बींग्स में आते हैं, क्योंकि उनके पास ब्रेन है जो कि मतलब बहुत नेक्स्ट लेवल का होता है, ठीक है। तो आई थिंक आपको यहाँ से ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और मैंने एंडेमिक का भी आपको बताया, ऐसे एक बर्ड्स का भी आता है, माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं। अब वो क्या होते हैं वो आप मुझे जल्दी से कमेंट करके बताओ, अभी बताऊंगी थोड़ी देर में आंसर। ओके, इतने नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। When sulphur reacts with oxygen, जब सल्फर जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करे, करेगा, the oxide formed is dash in nature. तो जो ऑक्साइड फॉर्म होगी वो किस नेचर की होगी? देखो, जब सल्फर जो है ऑक्सीजन के साथ आ, क्या करते हैं, रिएक्ट करता है, तो वो सल्फर डाइऑक्साइड गैस को बनाता है प्रोडक्ट में। तो उसमें जो उसका ऑक्साइड फॉर्म हो रहा है वो आपका हमेशा जो है एसिडिक नेचर में होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अच्छा, मैंने अभी माइग्रेटरी बर्ड्स की बात की थी, तो माइग्रेटरी बर्ड्स वे बर्ड्स होते हैं जो कि एक जगह से या फिर एक कंट्री से दूसरी तरफ मूव करते हैं। मानो कि कोई अमेरिका में बर्ड है और उसे जो है इंडिया में आ गया है वो, ठीक है, तो ये माइग्रेटरी बर्ड के अंदर आएगा क्योंकि हम उसे खुद बांध कर नहीं लाए हैं। वो जब खुद अपने आप स्वयं स्वतंत्र होकर आता है तो उसको हम माइग्रेटरी बर्ड्स का नाम दे देते हैं। बिकॉज, और ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हो सकता है कि उसे अमेरिका में खाना नहीं मिल रहा हो, या फिर सेकंड थिंग ये हो सकती है कि वहाँ का वेदर बहुत ठंडा हो तो वो वहाँ पर रहना नहीं चाहता है, इसीलिए वो जो है अपने बचाव के लिए एशियन कंट्रीज की तरफ मूव करता है, क्योंकि वहाँ पर जो है गर्मी होती है कंपेरेटिवली अमेरिका और कनाडा के, ठीक है। तो ये जो है यहाँ से कम आई थिंक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है question, which of the following metals catch fire in reaction with air. इनमें से कौन से मेटल्स जो हैं वो फायर को कैच कर लेते हैं एयर में के उसमें, मतलब कि जब वो एयर के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो फायर को आसानी से कैच कर लेते हैं। तो आपने नाम सुना होगा पोटेशियम का, जिसको कि हम कभी भी बाहर खुले में नहीं छोड़ सकते हैं। अगर आपने उसे किसी कमरे में खुले में छोड़ दिया तो वो कमरा जल जाएगा। पोटेशियम इतना स्ट्रॉन्ग होता है, वो कमरे को जला देगा, ठीक है। सेकेंड थिंग, पोटेशियम को हम केरोसिन जो बॉटल्स होती हैं उसके अंदर स्टोर करके रखा जाता है, कैप्ट करके रखा जाता है केरोसिन ऑयल में मे बी। तो उससे क्या होता है, उससे पोटेशियम जो है वो एयर के कांटेक्ट से बच जाता है, और अगर उसके साथ एयर कांटेक्ट नहीं कर रही है तो वो जलाएगा नहीं, बर्न नहीं करेगा। इसीलिए लैब्स में पोटेशियम को बहुत बहुत मतलब बहुत सावधानी के साथ जो है रखा जाता है। तो ये आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। And next question is SI unit of pressure. So SI unit of pressure क्या होता है, ये आपका फोर्स एंड प्रेशर वाले चैप्टर से है। तो ये आपका कौन सा आंसर करेक्ट होगा, पास्कल। देखो पास्कल जो यूनिट है वो हमारी प्रेशर को मेजर करने के लिए की जाती है। मीटर किसके लिए किया जाता है मुझे बताओ जल्दी से, तो बहुत ईजी है। एंड न्यूटन, न्यूटन जो है एंड ये फोर्स के लिए होता है, फोर्स का ऐसा यूनिट होता है न्यूटन। तो मीटर किसका होता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और आज की क्लास जो है I think यहाँ पे नहीं, अभी एक क्वेश्चन और है। ये क्वेश्चन आपका रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर से है, रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। तो क्वेश्चन है which of the following sequence is correct for the events during reproduction. जब रिप्रोडक्शन होता है तो उस टाइम पर सीक्वेंस क्या रहता है। देखो सीक्वेंस क्या रहता है आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। सो यहाँ पर आ, हम अगर ध्यान देने वाली चीज़ क्या है, अगर आप ध्यान से देखो तो सबसे पहले आपको एक चीज़ देखनी है कि यहाँ पर कहीं भी फर्टिलाइजेशन किसी भी उसमें है ही नहीं, नहीं है, ठीक है, चल गई बात, ओके, फर्टिलाइजेशन नहीं है तो उसको हटा दो। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस होता है जायगोट का, जायगोट फॉर्म होता है। अब जायगोट देखें तो मुझे ए वाले में और सी वाले में नज़र आता है, तो डी एंड बी कट हो जाएगा। अब देखो, अब जो सी और जो ए है उसमें क्या डिफरेंस है। जायगोट के बाद सी में फॉर्म हो रहा है सीधे फोइटस, सो ये नहीं होगा, उससे पहले हमेशा एम्ब्रियो होता है, इसीलिए आपका ये वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। तो साफ सीधी बात है, आपका correct answer option number A होगा, जायगोट। जायगोट के बाद then जो है एम्ब्रियो होता है आफ्टर सम टाइम, फिर फोइटस होता है, एंड then फिर जो बेबी एनिमल है या फिर जो ऑफस्प्रिंग है उसकी डिलीवरी हो जाती है। तो ये जो है पूरा कॉन्सेप्ट था। I think आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक करें, और अभी तक यहाँ तक आ गए हो तो I am very sure कि आपको वीडियो अच्छी लगी है। तो अब इसको लाइक तो ज़रूर कर दो जिसने नहीं किया है अभी तक।
और साथ ही अपने फ्रेंड्स में शेयर करो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं इसके लिए, SOSE के लिए, तो उनको भी जो है शेयर करो, बिकॉज शेयरिंग इज़ केयरिंग, है ना। और आपका जो सब्सक्राइब है वो तो मेरे ख्याल से सबने कर ही दिया होगा, क्योंकि भाई सबको MOCK TEST जो है वो बहुत ज़रूरी है सबके लिए। तो MOCK TEST के लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साइड में जो बेल आइकन उसे प्रेस कर सकते हो, जिससे कि आपके पास न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आती रहेगी। और भाई अब तो कर दो, अब तो बहुत पास आ गया है टाइम बिल्कुल SOSE का। अगर अब कोई एक छोटी सी भी आपकी अपडेट छूट गई ना तो बहुत बड़ा पंगा हो जाएगा। जैसे कि बहुत सारे बच्चों का मेरे पास मैसेज आता है कि मैम करेक्शन विंडो तो ओपन ही नहीं हो रही। अब वो ओपन कैसे होगी, वो तो क्लोज हो चुकी है, उन्होंने पहले ध्यान नहीं दिया तो ये गलती हो गई ना उनसे। तो ये गलती आप सबको नहीं दोहरानी है, ठीक है। चलिए मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video, stay tuned.